आज के वीडियो में इंस्टेंट breakfast recipe में poha premix कैसे बनाना है वो देखेंगे। ये रेसिपी खास बैचलर्स, वर्किंग वुमेन और बुज़ुर्ग लोगों के लिए भी है। तीन मिनट में परफेक्ट poha बनकर तैयार होगा और इसे कैसे बनाना है, उसका सही मेजरमेंट क्या होता है वो इस वीडियो में मैंने बताया है। आप इन्हें travelling के टाइम साथ में ले जा सकते हैं ताकि आपको घर का हेल्दी खाना मिल सके, वो भी बिना प्रिजर्वेटिव्स के। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। Instant poha बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मोटा वाला poha ले लिया है। फर्स्ट स्टेप में इस poha को हम छान लेंगे ताकि अगर कोई गंदगी हो या छोटा वाला poha हो वो निकल जाएगा। इसे छानने से ये साफ हो जाएगा। ये देखिए, अब इसे हटा लेंगे। यहाँ मैंने सारा poha छान लिया है। अगर और कोई गंदगी जैसे काला poha रह गया हो तो उसे भी निकाल लेंगे। ये सारी डिटेल्स उन लोगों के लिए है जो नए नए कुकिंग करते हैं। इन poha को बिल्कुल भी हमें अभी नहीं धोना है। जैसे हम चिवड़ा बनाते हैं वैसे ही हम बिना धोए इस poha को इस्तेमाल कर लेंगे। एक और तैयारी ये करनी है कि मिक्सर जार में थोड़ी सी चीनी और साइट्रिक एसिड मिलाकर इसका एक पाउडर बनाकर साइड में रख लेना है। हम इसे बाद में यूज़ कर लेंगे। ये तैयार है, इसे साइड में रख देते हैं। अब नेक्स्ट कढ़ाई में लेंगे चार टेबलस्पून तेल और जब ये मध्यम गर्म हो जाए तो इसमें मिलाएँगे वन फोर्थ कप मूंगफली और फ्राई कर लेंगे। अगर आप बुज़ुर्ग लोगों के लिए बना रहे हो तो बाद में सिर्फ भुनी हुई मूंगफली का पाउडर मिक्स करना है ताकि न्यूट्रिशन मिल सके। मध्यम आंच पर फ्राई करने से मूंगफली अंदर तक क्रिस्पी हो जाएगी और इसके शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। ये हो गई है, इसे प्लेट में निकाल लेंगे। ये सारे स्टेप्स इंपॉर्टेंट है तो डायरेक्ट तड़का बनाकर उसमें फ्राई ना करें, स्पेशली जब premix आप बना रहे हैं। नेक्स्ट हरी मिर्च को भी करारा और क्रिस्पी होने तक धीमी आंच पर फ्राई कर लेंगे। ऐसा करने से शेल्फ लाइफ तो बढ़ेगी ही, पर तेल में भी स्वाद उतर आएगा। चलिए ये भी हो गई है, इन्हें भी प्लेट में रख लेते हैं। नेक्स्ट फ्राई करेंगे कड़ी पत्ता। इसके भी बहुत बढ़िया खुशबू तेल में उतर आती है। ये स्प्लटर करता है इसलिए ध्यान से करिए। ये क्रिस्पी हो गए हैं, इन्हें भी निकाल लेते हैं। अब सेम तेल में तड़के के लिए मिलाएंगे हम वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून राई, आधा टीस्पून हींग और सारी फ्राई की हुई चीज़ें मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे हम थोड़ी सी हल्दी और मिक्स कर लेने के बाद हम मिलाएंगे poha और इसे अच्छे से तीन से चार मिनट धीमी आंच पर भून लेंगे। अगर कम भून लिया तो poha चूई बन जाता है, तो इसे क्रिस्पी होने तक इसे भून लेना है। ये छोटी-छोटी बातें होती हैं जिससे poha परफेक्ट बनेगा। अब बढ़िया स्वाद के लिए मिलाएंगे इसमें हम आधा टीस्पून सौंठ का पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है तो इसे स्किप ना करें। अभी भी मैंने गैस को धीमी आंच पर ऑन ही रखा है। नेक्स्ट मिलाएंगे स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुझे इस poha को भूनते हुए छः सात मिनट हो गए हैं। अब इसे एक प्लेट में या परात में निकालकर थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे।
poha थोड़ा ठंडा होने के बाद मिलाएँगे पिसी हुई चीनी और साइट्रिक एसिड का पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ना सोचे कि poha मीठा हो जाएगा तो चीनी की मात्रा कम ना करे, ये परफेक्ट टेस्ट बैलेंस करेगा और ये क्वांटिटी परफेक्ट है। इस poha की टेस्ट तीखी, खट्टी मीठी होगी और इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव्स नहीं मिलाए हैं तो ये हेल्दी भी और टेस्टी भी है। अब poha को आधा घंटा के लिए इसी प्लेट में ठंडा होने के लिए रख देंगे। आधे घंटे बाद ये तैयार है। आप इसे एक बॉटल में भरकर दो से तीन हफ़्ते फ्रिज में स्टोर कर कर रख सकते हो और छोटी बॉटल में भरकर travelling में या ऑफ़िस में भी ले जा सकते हैं। ये तैयार है। अब इस poha को कैसे बनाना है वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। तो एक सर्विंग बनाने के लिए लेंगे एक कप poha और इसमें मिलाएँगे हम उबलता हुआ उतना ही पानी जितना कि poha डूब सके। एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। ये देखिए, मैं आपको स्पून से दिखा रही हूँ, इसमें एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं है। अब तीन चार मिनट इसे ढककर साइड में रख देंगे। तीन चार मिनट बाद आप देख सकते हो कि एकदम सॉफ्ट फूला फूला poha बनकर तैयार है। ये खाने में तो सॉफ्ट है ही और चूई बिल्कुल भी नहीं है। बस ध्यान रहे कि फ्रिज में से निकालकर आप इसे रूम टेम्परेचर पर आने के बाद ही बनाएँ। इसका टेक्सचर देखकर आपको पता चल ही रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट बना है। अगर आप घर पर इसे खा रहे हो तो गार्निश करें ताज़ा नारियल, धनिया और नींबू से और इसे एंजॉय करें। आप इसे संडे टू संडे बनाकर भी स्टोर करके रख सकते हो। आप एक बार इसे ट्राई करेंगे तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को SUBSCRIBE भी ज़रूर करें। Thank you for watching this video.